कटे हुए सेब को भूरा होने से बचाने के लिए एक बड़े बाउल में एक चम्मच नींबू का रस और एक कप या 240 मिलीलीटर पानी मिला लें। कटे हुए सेब के टुकड़ों को उस बाउल में डाल दें। सेब के टुकड़ों को तीन से पाँच मिनट के लिए मिक्सचर में ही रहने दें। उन्हें पानी से निकाल लें और फिर ठंडे पानी से धो लें। अगर आप उन्हें अभी फौरन नहीं परोस रहे हैं तो सेब के टुकड़ों को सील होने वाली एक बैग में रख लें और फिर उसमें से सारी हवा बाहर निकालकर उसे अच्छे से बंद कर दें। अब जब तक आप सेब खाने के लिए तैयार ना हो जाएं, तब तक कटे हुए सेब को फ्रिज में ही रहने दें।